स्वागत है। मैं Archana Mishra Lalbagh Girl's Inter College के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। और जैसा कि आज का हमारा टॉपिक बच्चों Class -10th का commerce. पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था समय तथा श्रम बचाने वाले यंत्रों के बारे में कि समय और श्रम बचाने वाले यंत्र क्या होते हैं, साथ में उसके महत्व पढ़े थे, गुण पढ़े थे और हानियां पढ़े थे। आज हम उन समय और श्रम बचाने वाले कौन कौन से यंत्र होते हैं जो एक व्यापारी द्वारा अपने व्यापार में या हम अपनी आम जिंदगी में अपने समय को बचाने के लिए और श्रम को बचाने के लिए करते हैं। तो चलिए देखते हैं समय और श्रम बचाने वाले यंत्रों के बारे में। आइए, समय व श्रम बचाने वाले यंत्र आइए देखते हैं। पहला दिया हुआ है टाइपराइटर, गणना करने वाली मशीन। अभी इनके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, पहले इनके नाम पढ़ लेते हैं। समय लेखन यंत्र, श्रुतवाचक यंत्र, पत्रों पर तारीख डालने वाली मशीन, पत्रों में छेद करने वाली मशीन, पता लिखने वाले लिखने की मशीन, शीघ्र गणक पुस्तक, फोटोस्टेट मशीन, रिजगारी छांटने वाली मशीन, बीजक मुद्रक यंत्र, चेक रकम रक्षक यंत्र, डाक तौल यंत्र, संख्या डालने वाली मशीन, पत्र खोलने का यंत्र, मोहर लगाने वाली मशीन, छिद्र लेखन यंत्र, तार सिलाई मशीन, रोकड़ लेखन मशीन, पुष्प पालन यंत्र, टेलीफोन, कागज मोड़ने वाली मशीन, लिफाफा चिपकाने का यंत्र, कंप्यूटर्स, इलेक्ट्रोस्टेट मशीन। ये प्रमुख मशीनें हैं जिनके जिनका प्रयोग हम अपने व्यापार में करते हैं। अब इनके बारे में सबसे पहले हम इनके बारे में पढ़ेंगे, इनका प्रयोग कैसे किया जाता है, इनका क्या-क्या काम व्यापार में होता है। देखिए, टाइपराइटर, इस यंत्र का आविष्कार सन 1874 में। ये क्वेश्चन बेटा बहुत बार पूछा गया कि टाइपराइटर का <coughs> एक्सक्यूज मी, टाइपराइटर का आविष्कार कब हुआ है, तो ये याद कर लीजिएगा कब और किसने किया था। तो इस यंत्र का आविष्कार 1874 में हेनरी मिल ने किया था। आजकल रेमिंगटन, गोदरेज, अंडरवुड, ओलिवेत्ती आदि टाइपराइटर अधिक प्रचलन में है। यह अंग्रेजी व हिंदी अन्य भाषाओं की वर्णमाला होती है। आपने टाइपर, टाइपराइटर देखे होंगे, एक मशीन होती है उसमें सारी अल्फाबेट लिखे होते हैं, हिंदी के अलग और इंग्लिश के अलग, उस पर आप टाइपिंग कर सकते हैं। और कंबाइंड भी आते हैं कि आप हिंदी और इंग्लिश में चेंज कर सकते हैं। <coughs> आगे देखते हैं इसका प्रयोग क्या है। व्यापारी अथवा छोटे बड़े सरकारी कार्यालयों में इस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। इस यंत्र के द्वारा पत्र साफ सुथरे टाइप होते हैं। इस समय एक समय में इस यंत्र में 4 से 6 प्रतियां निकाली जा सकती हैं। टाइपराइटर के रिबन के आकार विहीन करके स्टेंसिल भी काटा जा सकता है। टाइप करने के लिए विशेष प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है, यानी आपको सीखना पड़ेगा कैसे टाइपिंग की जाती है। <coughs> वही व्यक्ति वही व्यक्ति योग टाइपिस्ट कहा जाता है जो कम अशुद्धियों के साथ शीघ्र टाइप कर सकते सके। टाइपिस्ट के लिए यह भी मशीन आवश्यक है कि उसे टाइप मशीन के कल पुर्जों का ज्ञान हो, ताकि वही व्यक्ति योग्य टाइपिस्ट कहा जाता है जो कम अशुद्धियों के साथ शीघ्र टाइप करते हैं। यानी आपको पहले टाइपिंग सीखनी होती है, फिर इस पर आप कार्य कर सकते हैं, अन्यथा नहीं। टाइपिस्ट के लिए यह भी आवश्यक है कि उसे टाइप मशीन के कल पुर्जों का ज्ञान हो, ताकि मामूली खराबी आने पर वह मशीन को स्वयं ठीक कर सके, यानी आपको बार बार किसी को बुलाना ना पड़े। आजकल प्रत्येक कार्यालय में अलग से टाइप करने वाली लिपिक की नियुक्ति की जाती है। विभिन्न प्रकार के टाइप मशीनें, यानी बहुत तरह की टाइप मशीनें भी आती हैं। पोर्टेबल टाइप मशीन, हस्त संचालित टाइप राइटर, शोर रहित टाइपराइटर और विद्युत चालित टाइपराइटर आदि, ये प्रकार होते हैं। गणना करने वाली मशीन, गणना करने वाली मशीन का बच्चों अगर उदाहरण देखें तो आप बैंक जाते होंगे, बैंक में एक मशीन होती है जिसमें आपने देखा होगा कि बैंक में नोटों को लगा दिया जाता है और उसमें नंबरिंग डाल दी जाती है कि कितने की नोट है और वो काउंट होकर पूरे नंबरिंग आ जाती है। ये मशीन बिल्कुल वैसी ही होती है। गणना करने वाली मशीन, इस मशीन से गुणा करने, भाग देने, घटाने व जोड़ने का काम बड़ी आसानी से हो जाता है। सामान्यतः लंबे चौड़े हिसाब लगाने में त्रुटि होने की संभावना बनी रहती है। ठीक है, यानी आप नॉर्मली क्या करते हैं, अगर अलग-अलग नोटों को बंडल बनाते हैं या अलग-अलग काउंटिंग करते हैं तो हो सकता है उसमें आपसे गलती भी हो सकती है, परंतु मशीन की सहायता से क्या होता है, नोटों में गणना करने में कोई गलती नहीं होती तथा समय का भी अपव्यय होता है। और क्या होता है, आपके हाथों से गणना करने में समय बहुत ज्यादा लगता है। इस यंत्र के द्वारा ये दोष दूर हो जाते हैं। इस यंत्र का प्रयोग करने के लिए किसी विशेष प्रशिक्षण की आवश्यकता नहीं पड़ती है। मान लीजिए कुछ संख्याओं का जोड़ लगाना है तो सभी संख्याओं की कुंजियों को दबाने के बाद दाईं ओर के हत्थे को एक हल्के झटके से घुमा दिया जाता है। एक पतली प्लेट में योग स्वतः ही छपकर आ जाता होगा। आपने देखा होगा मशीन कुछ इस प्रकार से, जैसे आपने एटीएम मशीन देखी वैसी बनी रहती है और उसमें नंबरिंग आ जाती है। आप संख्या डालिए कि आप कितने रुपए के नोट है तो टोटल आ जाता है कि कितना अमाउंट है। इस मशीन का प्रयोग बीमा कंपनी, बैंक तथा बड़े व्यापारिक कार्यालयों में किया जाता है। कार्यालयों में इसलिए क्या है, जहाँ पे रोज रोजगारी का या नोटों का आना जाना रहता है वहां पे ज्यादा किसका प्रयोग किया जाता है। बरोज और रिमटन यंत्र अधिक लोकप्रिय है। नेक्स्ट है आपका समय लेखन यंत्र। यह मशीन उन बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों या मिलों के लिए अधिक उपयोगी है जहां पर बड़ी संख्या में श्रमिक कार्य करते हैं। इसलिए करते हैं क्योंकि श्रमिकों का आने का एक निश्चित समय होता है और अगर वो समय के बाद में आएंगे तो उनका वेतन काट लिया जाएगा या उनके जितने घंटे वो कार्य करेंगे उतने घंटे का उनको भुगतान किया जाएगा। इसलिए बड़ी कंपनियों में इन चीजों का ध्यान रखा जाता है। प्रत्येक कर्मचारी को कार्यालय की ओर से एक अंकन कार्ड दे दिया जाता है जिस पर उसकी संख्या लिख जाती रहती है। प्रतिदिन जब व्यापारी कर्मचारी कार्यालय में आता है तो अपने स्वयं अंकन कार्ड से इस यंत्र में डालकर आने वाले का समय तथा तिथि छाप लेता है। ठीक है, आप जैसे उस कार्ड को डालेंगे उसके अंदर आपका टाइम और आपकी डेट उसमें क्या हो जाएगी, प्रिंट होकर आ जाएगी। काम से वापस जाते समय ही यह क्रम दोहराया जाता है। माह समाप्त होने पर इन कार्डों को श्रमिकों से ले लिया जाता है और प्रत्येक दिन कितने घंटे काम किया यह निकाल लिया जाता है। तत्पश्चात उसको दी जाने वाली मजदूरी की गणना की जाती है। यदि कोई मजदूर किसी दिन काम पर नहीं आया अथवा देर से आया अथवा शीघ्र काम पर छोड़कर चला गया है तो उसकी मजदूरी उसी के अनुसार काट ली जाती है। इस मशीन का सबसे बड़ा लाभ यह होता है कि इससे उपस्थिति लेने के वाले लिपिक रखने की आवश्यकता नहीं होती, यानी एक व्यक्ति आपको नहीं नियुक्त करना पड़ता है कोई आया है गया है उसको कितने घंटे के, क्योंकि इससे क्या होता है व्यापार में कुछ समस्याएं भी उत्पन्न होने का, यानी मिली भगत आपने कर ली किसी से तो वो क्या करता है आपके अटेंडेंस लगा दिया या कभी आपको समय से पहले उसे छोड़ दिया, तो इस प्रकार की संस्था में आपकी या कंपनी में दुर्व्यवहार भी उत्पन्न हो सकता है। दूसरे, इसमें पक्षपात की संभावना भी नहीं रहती, जो मैंने आपको बताया पक्षपात नहीं हो सकता है। इस यंत्र का श्रमिकों द्वारा दुरुपयोग किया जाना भी संभव है। यह हो सकता है कि पहले आने वाले श्रमिक अपने उन साथियों के कार्ड भी मशीन से पहले डालकर समय अंकित कर ले जिन्हें कि वास्तव में बाद में आना है। आजकल आजकल इसका आधुनिक रूप इलेक्ट्रॉनिक समय रिकॉर्ड यंत्र आ गया है, जिसमें कर्मचारी के हाथ के अंगूठे इम्प्रेशन के साथ अंकित अंकन किया जाता है। कर्मचारी आते और जाते समय अपने हाथ के अंगूठे के बट, के से एक बटन दबाता है जिससे समय अंकन हो जाता है। एक इतनी छोटी सी आपने देखोगे मशीन आती है, उसमें ब्लू कलर का बना होता है और जब भी आप आए और जाएं तो उसमें क्या होता है अपना अंगूठा लगा के आप बता सकते हैं कि ये आपका आने का समय है और आपके जाने का समय। ये बच्चे हो गया। अब जब नेक्स्ट लेक्चर हम पढ़ेंगे पढ़ेंगे उसमें श्रुतवाचक यंत्र से हम स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।